हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब आशा करता हूँ कि आप सभी ठीक होंगे दोस्तों आज हम 5 टॉक्स के बारे में बात करने वाले हैं और जानने वाले हैं कि उनमें कैसा मौका बन रहा है इससे पहले कि हम आगे बड़े अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें इसके साथ ह अगर आपको यह वीडियो पसंद है और यह जानकारी पूर्ण लगता है तो इस वीडियो को लाइक कमेंग और शेर करें बाजार के घंटों के दौरान लाइव अपडेट के लिए आप अपने टेलीग्राम आप पर स्टॉप मार्केट स्टीवी सर्च करके या निचे डिस्र प्रेक्शन बॉक्स में दिये लिक पर क्लिक करके भी आप हमारे साथ जोड़ सकती है तो आज का हमारा पहला स्टॉप कैंपस एक्टिव वियर लिमिटेड है ये स्टॉप सोंबार 14 अगस्त 2023 को 295 रुपए और 75 पैसे पर बंद हुआ है स्टॉप का 52 हाई 649 रुपए और 30 पैसे है और 52 वीक लो 282 रुपए और 75 पैसे है स्टॉप ने हाल के दिनों में 283 रुपए के आसपास सपोर्ट लेने के बाद अब अपमूव दिखाना शुरू किया है अब जो इसका टार्गेट निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला रिजिस्टन्स 325 रुपए और 40 पैसे इसका दुसरा रिजिस्टन्स 348 रुपए और 95 पैसे और इसका तीसरा रिजिस्टन्स 366 रुपए अगर यह स्टॉक अपना अपमूव कंटिन्यू रख पाता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन लवल्स को भी टच करते हुए नजर आ सकता है और अगर यह स्ट इस लेवल से नीचे की तरफ जाता है तो इसका पहला सपोर्ट होगा 283 रुपए और 85 पैसे इसका दुसरा सपोर्ट होगा 249 रुपए और इसका तीसरा सपोर्ट होगा 193 रुपए और 40 पैसे इस स्टॉक में एक या दो परसंट या फिर फर्स्ट सपोर्ट पे स्टॉप रखके current level से थोड़ा उपर नीचे entry बनाया जा सकता है तो आज का हमारा दूसरा stock Godrage Consumer Products Limited है ये stock सुमवार 14 अगस्त 2023 को 1035 रुपए और 55 पैसे पर बंद हुआ है stock का 52 week high 1102 रुपए और 5 पैसे है और 52 week low 793 रुपए और 85 पैसे है stock ने हाल के दिनों में 999 रुपए के आसपास सपोर्ट लेने के बाद अब अप मूव दिखाना शुरू किया है अब जो इसका target निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला resistance 1071 रुपए और 45 पैसे इसका दुसरा resistance 1084 रुपए और इसका तीसरा resistance 1102 रुपए अगर यह stock अपना अप मूव continue रख पाता है तो आने वाले समय में यह stock इन लवल्स को भी टच करते हुए नजर आ सकता है और अगर यह stock इस level से नीचे की तरफ जाता है तो इसका पहला support होगा 1029 रुपए और 25 पैसे इसका दुसरा support होगा 1004 रुपए और 10 पैसे और इसका तीसरा support होगा 991 रुपए और 50 पैसे इस stock में 1 या 2 परसंट या फिर 1st support पे stop loss रखके current level से थोड़ा उपर नीचे entry बनाया जा सकता है तो आज का हमारा तीसरा stock Easy Trip Planners Limited है यह stock सुमबार 14 अगस्त 2023 को 40 रुपए और 60 पैसे पर बंद हुआ है stock का 52 वीक हाई 73 रुपए और 50 पैसे है और 52 वीक लो 49 रुपए और 70 पैसे है stock ने हाल के दिनों में 40 रुपए के आसपास support लेने के बाद अब अप मूव दिखाना शुरू किया है अब जो इसका target निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला resistance 42 रुपए और 55 पैसे इसका दुसरा resistance 44 रुपए और 30 पैसे और इसका तीसरा resistance 47 रुपए और 30 पैसे अगर यह stock अपना अप मूव continue रख पाता है तो आने वाले समय में यह stock इन लवल्स को भी टच करते हुए नजर आ सकता है और अगर यह stock इस level से नीचे की तरफ जाता है तो इसका पहला support होगा 40 रुपए और 5 पैसे इसका दुसरा support होगा 38 रुपए और 85 पैसे और इसका तीसरा support होगा 37 रुपए और 45 पैसे इस stock में 1 या 2 परसंट या फिर first support पे stop loss रखके current level से थोड़ा उपर नीचे entry बनाया जा सकता है तो आज का हमारा चौथा stock Reliance Industries Limited है यह stock सोंबार 14 अगस्ट 2023 को 2577 रुपए और 25 पैसे पर बंध हुआ है stock का 52 हाई 2630 रुपए और 95 पैसे है और 52 लोग 1989 रुपए और 15 पैसे है stock ने हाल के दिनों में 2460 रुपए के आसपास support लेने के बाद अब अब move दिखाना शुरू किया है अब जो इसका target निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला resistance 2630 रुपए और 25 पैसे इसका दुसरा resistance 2736 रुपए और इसका तीसरा resistance 2906 रुपए और 10 पैसे अगर यह stock अपना up move continue रख पाता है तो आने वाले समय में यह stock इन levels को भी touch करते हुए नजर आ सकता है और अगर यह stock इस level से नीचे की तरफ जाता है तो इसका पहला support होगा 2469 रुपए और 50 पैसे इसका दुसरा support होगा 2398 रुपए और 35 पैसे और इसका तीसरा support होगा 2345 रुपए और 90 पैसे इस stock में 1 या 2 परसंट या फिर first support पे stop loss रखके current level से थोड़ा उपर नीचे entry बनाया जा सकता है तो आज का हमारा पांचवा stock महिंदरा logistics लिमिटेड है ये stock सोमवार 14 अगस्त 2023 को 389 रुपए और 85 पैसे पर बंध हुआ है stock का 52 वीक हाई 566 रुपए है और 52 वीक लो 349 रुपए और 70 पैसे है stock ने हाल के दिनों में 354 रुपए के आसपास support लेने के बाद अब अप मूव दिखाना शुरू किया है अब जो इसका target निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला resistance 391 रुपए और 40 पैसे इसका दुसरा resistance 413 रुपए और 30 पैसे और इसका तीसरा resistance 430 रुपए और 20 पैसे अगर यह stock अपना up move continue रख पाता है तो आने वाले समय में यह stock इन levels को भी touch करते हुए नजर आ सकता है और अगर यह stock इस level से नीचे की तरफ जाता है तो इसका पहला support होगा 357 रुपए और 15 पैसे इसका दुसरा support होगा 349 रुपए और 85 पैसे और इसका तीसरा support होगा 325 रुपए और 70 पैसे इस stop में 1 या 2% या फिर first support पे stop loss रखके current level से थोड़ा उपर नीचे entry बनाया जा सकता है दोस्तों यह video cable और cable educational purpose के लिए है इनमें कोई बाई, sale या hold की सलहा नहीं है आपको व्यापार करने से पहले अपने वित्तिय सलाहकार से परामर्ष करने की सलाह दी जाती है वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों हम मिलेंगे हमारे अगले वीडियो में तब तब के लिए अलविदा